तो दोस्तों, इस टाइम बहुत सारे एंड्रॉयड यूजर के साथ एक कॉमन प्रॉब्लम आ रही है, उनके mobile phone की display shaking कर रही है, यानी कि हिल रही है। जब भी आप अपने डिस्प्ले पर क्लिक करने जाते हैं, किसी भी ऐप को क्लिक करने जाएंगे तो आपकी डिस्प्ले इस टाइप से, यानी कि इस टाइप से हिलने लग जाएगी। जैसे कि आप देख रहे हैं ऐसे हिल रही है, कंटिन्यू कुछ ऐसे हिलेगी, यानी कि आपकी mobile phone की डिस्प्ले जो कंटिन्यू हिलती है, Shaking करती है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix या मोटोरोला का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके mobile phone की डिस्प्ले भी Shaking कर रही है, हिल रही है, आप इस ऐप को क्लिक करेंगे तो यहां पर आपकी स्क्रीन जो हिलने लग जाएगी, यानी कि आपकी स्क्रीन जो ठीक तरीके से वर्क नहीं करेगी। आप ऐसे करेंगे तो आपको यहां पर हॉरिजॉन्टल मिलेगा, अगर आप हॉरिजॉन्टल करेंगे तो वर्टिकल हिलेगी, यानी कि अपोजिट चलती है और आपकी स्क्रीन जो हिलने को लगती है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर आपके mobile phone की डिस्प्ले पर भी ये प्रॉब्लम आ गई है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ कहता हूं hundred and one percent live proof के साथ आज की इस वीडियो में आपको हमेशा हमेशा के लिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। आगे हम mobile phone की होम स्क्रीन पर, तो mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले आप ये बात जान लें, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, तो सेटिंग यहाँ पर बिल्कुल कॉमन रहने वाली, बिल्कुल सेम रहने वाली। तो सबसे पहली सेटिंग करनी है आपको अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने mobile phone में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन शेयरिंग का, वॉलपेपर का। तो आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मेरे mobile phone में ऐप्स का आइकन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके mobile phone में नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने mobile phone की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने mobile phone की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके mobile phone की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने mobile phone में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, तो सेटिंग नाम का ऑप्शन कंपलसरी हर mobile phone में होता है। तो कहाँ गया सेटिंग, जैसे कि आप देखें यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा तो कहाँ गया मेरा सेटिंग, तो मैं नीचे आऊंगा। जैसे यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा, जैसे कि आप देखें शेयर it के साथ ऊपर सेटिंग है, तो आपको सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आने वाला है। तो जैसे आप देखेंगे यहाँ पर ओपन का, फोर स्टॉप का, disable, manage notification, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको टॉप करना पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद रेड कलर में फोर स्टॉप करना है। तो आप रिडायरेक्ट बैक mobile phone की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने mobile phone में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद अगेन से वापस से सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा R E S E T, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे तो यहाँ पर आपने अपने फोन को रीसेट नहीं करना है। रीसेट लिखने के बाद आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है, हो सकता है आपके फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा होगा, तो reset setting, reset all setting आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक ही चीज है। तो आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे, तो आपको पहला भी नहीं, दूसरे ऑप्शन पर रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने mobile phone में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही लगा देंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगेन आपको रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। देखिए आपकी सेटिंग रीसेट हो रही है, बाकी आपके mobile phone में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। आपके बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो यहाँ से आपको बैक आ जाना है। तो ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको अपने mobile phone में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। आपको अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी आना वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके mobile phone में रिबोट का आइकन है। तो रिस्टार्ट और रिबोट जो है एक ही चीज है, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना था। रिस्टार्ट या रिबोट मारने से आपके mobile phone में कोई भी डेटा डिलीट होगा। डेटा आपके mobile phone में तब डिलीट होता है जब आप अपने mobile phone को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबोट मारने से आपके mobile phone में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबोट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर जाएगा। ओपन होने के बाद अब, अब आपके mobile phone में जो स्क्रीन हिलिंग यानी कि स्क्रीन Shaking की जो प्रॉब्लम थी अब लाइफ में आपको कभी नहीं होने वाली है। तो दोस्तों कुछ इन तीन टेक्निक की मदद से आप जो अपने mobile phone की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.